Hello everyone, welcome back to Nayanshri classes and this is Nayanshri. और आशा करती हूँ कि आप सभी लोग बहुत ही अच्छे होंगे और अपने घरों में बिल्कुल सुरक्षित होंगे। सो, आज के इस वीडियो में मैं computer की शुरुआत करने वाली हूँ। ये आपकी computer की पहली क्लास होगी। यहाँ पर मैंने computer सीरीज़ स्टार्ट की है जो कि आपके प्रत्येक कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, जिसमें आपसे computer पूछा जाता है। यहाँ पर कुछ एग्जाम मैंने मेंशन किए हुए हैं, आप देख सकते हैं। कल मैंने एक क्लास आपको दी थी जिसमें मैंने एक Introduction दिया था, जिसमें आपने जाना था कि क्या आपको इस सीरीज़ में पढ़ने को मिलने वाला है और क्या आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट है। सो, आइए इस सीरीज़ की शुरुआत करते हैं। बस आप लोग जोश अपना बरकरार रखिएगा अंत तक, क्योंकि ये सीरीज़ बहुत ही मज़ेदार होने वाली है। एक ऐसा सब्जेक्ट जिससे मैक्सिमम स्टूडेंट को डर लगता है, वो डर मैं आपका भगा कर ही रहूँगी। और ये सीरीज़ जीतने के लिए ही शुरुआत की है मैंने, हारने के लिए शुरुआत नहीं की हुई है। आइए सबसे पहला जो टॉपिक है आपका वो है introduction to computer. Introduction to computer में आपको क्या-क्या पढ़ने को मिलने वाला है, सबसे पहले हम ये देख लेते हैं। देखिए, Introduction to computer में सबसे पहले आता है आपका computer की कार्य पद्धति, ठीक है, computer की कार्य पद्धति, ठीक है। दूसरा आपको इसी चैप्टर में पढ़ने को मिलने वाला है computer का इतिहास। मैं इस तरीके से यहाँ पर लिख देती हूँ, पर उससे पहले आपको विशेषताएं पढ़ना है। क्या पढ़ना है आपको? विशेषताएं पढ़ने को मिलेगा, ठीक है, यानी कि कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ computer, ठीक। तीसरा आपको इसी चैप्टर में पढ़ना होगा computer का इतिहास। इतिहास के बारे में आपको पढ़ना है computer का वर्गीकरण, जिसमें आप टाइप्स ऑफ computer पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो इतनी चीज़ें आपको इस चैप्टर में पढ़ने को मिलने वाली हैं। अब मैं यहाँ पर बात करती हूँ computer की कार्य पद्धति। देखिए, ध्यान से आपको चीज़ों को समझना है, बहुत ही आसान है। अगर आप ध्यान से सुनेंगे, मैं आपको बिल्कुल भी फोर्स नहीं करूँगी कि आपको नोट्स बनाना है। पहले आप चीज़ों को समझ लीजिए, उसके बाद ही आप नोट्स बनाइएगा। और अगर नोट्स की टेंशन है तो नोट्स मैं आपको खुद ही टेलीग्राम पर दे दूंगी, तो आप वहां से अपना जो सॉफ्ट कॉपी है तो उससे आप प्रिंट आउट वगैरह निकलवा सकते हैं, ठीक है। लेकिन आपको जो मेन फोकस करना है वो सिर्फ सुनने पर करना है और किसी चीज़ पर अपना ध्यान नहीं आपको लगाना है, ठीक है। आइए पहले computer के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। एक्चुअल में computer है क्या? देखिए, computer के बारे में सभी को पता है, बट यहाँ आपको कॉम्पिटेटिव एग्जाम के दृष्टिकोण से पढ़ना है। तो computer की अगर मैं बात करूँ तो computer एक ऐसा संयोजन है हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर का। अभी देखिए, हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर क्या है ये आपके बाद का काम है, क्योंकि यहाँ पर अगर मैं सारी टर्मिनोलॉजी बता दूंगी तो बहुत ही ज़्यादा मैसअप क्रिएट हो जाएगा। पर आपको यहाँ पर यह जानना है कि computer एक ऐसा संयोजन है हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर का जो डेटा को सूचना में परिवर्तित करता है। अब यहाँ पर दो टर्म और आ गए, डेटा और सूचना। ये आपको जान लेना है क्योंकि पूरे computer में सिर्फ ये चीज़ें जो है ना, डेटा और सूचना, ये घूमते रहते हैं। तो डेटा और सूचना को पहले समझ लेते हैं, क्योंकि computer का जो मेन काम होता है वो यही होता है, आपका जो डेटा है इसको सूचना में परिवर्तित करना। बहुत ही आसान भाषा में आप डेटा को और सूचना को समझ सकते हैं। कैसे, आइए जानते हैं। डेटा क्या है होता है? अव्यवस्थित आंकड़े।
अव्यवस्थित आंकड़ों को ही हम डेटा कह देते हैं। अब उन्हीं आंकड़ों को जब व्यवस्थित कर दिया जाता है computer के द्वारा, मतलब computer के द्वारा प्रोसेसिंग की जाती है, जब computer प्रोसेसिंग कर देता है तो उसके बाद जो आपको मिलता है तो वो आपको एक ऑर्गेनाइज्ड आंकड़े मिलता है। क्या आपने कभी देखा है कि computer के द्वारा प्रोसेस कर, करी गई हो और उसके बाद आपको अव्यवस्थित आंकड़े मिले? पॉसिबल ही नहीं है ना। तो यही होता है आपका जो व्यवस्थित आंकड़े मिलते हैं आपको, वही सूचना होता है। क्या होता है? सूचना होता है। देखिए फिर से सुन लीजिए, अव्यवस्थित जो आंकड़े हैं उनको हम क्या कहेंगे? अव्यवस्थित आंकड़ों को हम कहते हैं डेटा। जब computer प्रोसेस कर देता है उसके बाद हमें क्या मिलते हैं? व्यवस्थित आंकड़े मिलते हैं। उनको हम क्या कर देते हैं? उनको हम कह देते हैं सूचना। बस सिंपल सी बात है, ठीक है। अभी आप समझ गए होंगे, आपको पता ही है अव्यवस्थित का मतलब क्या है। अव्यवस्थित मतलब जो अनऑर्गेनाइज्ड होता है वो आपका क्या जाएगा? डेटा में जाएगा। ऑर्गेनाइज्ड जो होगा वो आपका सूचना में चला जाएगा। सिंपल सी बात है, है ना। बस इतना ही आपको याद रखना है कि computer क्या करता है, डेटा को सूचना में परिवर्तित करता है। That's it. अभी आप शुरुआत में हैं, आप Introduction पढ़ रहे हैं, तो अभी आपको छोटे-छोटे चीज़ों पर ध्यान देना है। जब लास्ट में जाएंगे तो आप बहुत सारी चीज़ें सीख जाएंगे, ठीक है। माइंड को खाली रखिए पहले तो, ठीक, तब आप इस, इन सब चीज़ों को समझ पाएंगे। बहुत ही आसान है, ठीक है। तो यहाँ पर आपने अभी सिंपल यही समझा है कि एक्चुअल में computer है क्या। अब यहाँ पर हम बात करते हैं computer की कार्य पद्धति। तो अगर मैं computer की कार्य पद्धति की बात करूँ तो computer की कार्य पद्धति में सबसे पहले आपको क्या पढ़ना होता है? सबसे पहले आपको पढ़ना होता है इनपुट के बारे में। किसके बारे में? इनपुट के बारे में। क्या होता है ये इनपुट? आइए जानते हैं इनपुट के बारे में। देखिए, computer पर कोई भी कार्य अगर आपको करना है तो पहले आपको computer को निर्देश देने होंगे कि भैया ये कार्य कर दो। मतलब तो टू प्लस टू आपको करना है तो उसके लिए आपको क्या करना होगा? computer को निर्देश देने होंगे, इंस्ट्रक्शन देने होंगे। तो जो निर्देश यानी कि जो इंस्ट्रक्शन आप computer को दे रहे हैं ना, वही इनपुट है। That's it. क्या है? computer को जो निर्देश आप दे रहे हैं वही क्या है आपका? वही है आपका इनपुट, ठीक। क्योंकि computer कार्य तो करता है, टू प्लस टू क्या कैसे होगा? फोर, ये computer कर देगा, लेकिन पहले उसको बताना तो होगा ना कि टू प्लस टू कर दीजिए। तो वो कौन करेगा? computer को निर्देश कौन देगा? आप देंगे, यूज़र देता है। आप क्या हैं? यूज़र है। मैं क्या हूँ? यूज़र हूँ, है ना। तो computer को यूज़र के द्वारा जो निर्देश दिए जाते हैं, जो इंस्ट्रक्शन दिए जाते हैं, वो इनपुट कहलाते हैं हमारे, ठीक है। समझ गए आप लोग? ठीक। नेक्स्ट आपका यहाँ पर क्या होता है? इनपुट के बाद आता है आपका आउटपुट। ये छोटे छोटे से जो टर्म्स हैं ना, कई बार एग्जाम में आपसे पूछ लिए जाते हैं, जैसे आपके STET एग्जाम में पूछे जा सकते हैं आपसे, तो इन्हीं टर्म्स को आपको ध्यान देना बहुत ही आसान है, बस आपको ध्यान से सुनना है। अब मैं अगर बात करूं कि आउटपुट क्या होता है, तो देखिए आउटपुट मैं आपको समझा देती हूँ। देखिए computer जो है आपका जो आपने इनपुट दिया है, मतलब जो निर्देश दिए हैं उस पर काम करेगा, मतलब प्रोसेस करेगा। computer काम करता है ना, तो उसको हम प्रोसेस कहते हैं। जब प्रोसेस कर देता है उसके बाद आपको मॉनिटर पर एक जो है रिजल्ट दिखता है। जो रिजल्ट होता है वही आपका आउटपुट है। यूज़र को जो रिजल्ट दिया जाता है वही आपका आउटपुट होता है, ठीक है। अब आप समझ गए होंगे कि यूज़र को जो computer के द्वारा जो रिजल्ट दिया जाता है उसी को हम आउटपुट कह देते हैं, ठीक।
नेक्स्ट होता है आपका जो प्रोसेसिंग। प्रोसेसिंग को अगर मैं समझूं कि क्या होता है प्रोसेसिंग, तो देखिए इसको भी समझना आसान ही होता है। प्रोसेसिंग को कैसे समझ सकते हैं, बेसिकली अगर मैं बात करूं computer में, तो computer में जो प्रोसेसिंग का कार्य होता है वो हमारे सीपीयू यानी कि सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट का होता है। किसका होता है? सीपीयू का होता है, ठीक। computer क्या करता है, सीपीयू को दे देता है, सीपीयू उस पर जो है प्रोसेसिंग करता है। जो भी आपका कार्य करने का काम होगा, मतलब जो प्रोसेसिंग का कार्य होगा वो हमारा सीपीयू ही करता है, ठीक है। अभी आप समझ गए होंगे प्रोसेसिंग के बारे में, ठीक। नेक्स्ट होता है आपका क्या, स्टोरेज, ठीक है। चौथा आपका जो टर्म आता है वो होता है आपका स्टोरेज। अगर मैं यहाँ पर बात करूँ स्टोरेज की कि स्टोरेज क्या होता है, तो देखिए computer जो भी कार्य करता है उसको स्टोर करके रखता है, ठीक है। जैसे आप कोई कार्य करते हैं तो आपके माइंड में कहीं ना कहीं वो आपकी एक मेमोरी में रहता है, ऐसे ही computer की मेमोरी में जो भी आप कार्य करते हैं वो रहता है। अब मन में ये आता है कि computer ने कोई भी डेटा पर जो है अगर काम किया है तो वो डेटा आपका डेटा पर काम करने के बाद, यानी कि जब आपका लास्ट होता है उसके बाद आपका स्टोर होता है, या फिर एग्जीक्यूशन के टाइम में स्टोर कर लिया जाता है डेटा। तो देखिए इस चीज़ को याद रखना कि computer के द्वारा जो स्टोर किया जाता है डेटा वो एग्जीक्यूशन के टाइम ही आपका जो है किसी भी प्रोसेस को एग्जीक्यूशन के टाइम ही स्टोर कर लिया जाता है, ठीक है। इस चीज़ को आपको याद रखना है। जैसे जैसे वो कार्य करता जाता है वैसे वैसे वो डेटा को स्टोर करता हुआ चला जाता है, ठीक। तो ये स्टोर आपने समझ लिया होगा, स्टोरेज आपने समझ लिया होगा। तो ये है आपके computer की कार्य पद्धति। इनमें से कोई भी टर्म अगर आपको ना समझ में आए तो आप सभी से मेरी रिक्वेस्ट है, इस सीरीज़ को स्टार्ट करने का उद्देश्य यही है कि जो आपको ना आए कमेंट बॉक्स में तुरंत टाइप करिए, नेक्स्ट डे मैं आऊँगी, मैं उसको बताऊँगी ज़रूर, ठीक है। अब यहाँ पर आपने समझ लिया computer की कार्य पद्धति। नेक्स्ट हमारा आता है computer की विशेषताएं। तो विशेषताएं मैं मैं यहाँ पर लिखी हुई हूँ। यहाँ पर हम बात करते हैं सबसे पहले computer की विशेषता में गति यानी कि स्पीड की। अगर मैं computer की स्पीड की बात करूँ तो आप सभी को पता है कि computer एक बार में लाखों आपके जो हैं इंस्ट्रक्शन, मतलब लाखों जो आपके गणनाएं हैं वो कर सकता है, आप सभी को पता है। लेकिन अगर मैं अभी मॉडर्न टाइम की बात करूं तो अगर अभी की बात की जाए तो अभी की जो computer है वो नैनो सेकंड और पिको सेकंड में आपके जो है लाखों गणनाएं कर सकते हैं। कितने? नैनो सेकंड और पिको सेकंड का मतलब आप समझ रहे होंगे, इतने कम समय में वो लाखों गणनाएं आपका कर सकता है। ये है आपका computer की गति अभी के टाइम की, ठीक है। अगर मैं आधुनिक टाइम की बात करूं तो वो है आपका नैनो सेकंड और पिको सेकंड में भी आपका लाखों गणनाएं आपका computer कर सकता है, ठीक। नेक्स्ट है आपका त्रुटि रहित कार्य यानी कि एक्यूरेसी। अब यहाँ पर एक्यूरेसी की अगर मैं बात करूँ तो आप सभी को पता है कि computer कोई भी कार्य बिना त्रुटि के करता है। मन में आ रहा होगा कि मैम ये फिर बग क्या है, तो देखिए बग तभी आता है, वो तभी आता है जब आपके द्वारा कोई गलती कर दी जाती है।
जब आप कोई गलती कर देते हैं तब जाके आपको बग मिलता है। आगे चल के मैं आपको पढ़ाऊंगी उस चीज़ के बारे में, लेकिन मन में आ रहा होगा वो तभी होता है, तभी पॉसिबल है जब आपके द्वारा कोई गलती कर दी जाती है, अदरवाइज़ computer के द्वारा कोई गलती नहीं होती है, ठीक है। तो ये होता है आपका त्रुटि रहित कार्य यानी कि एक्यूरेसी के बारे में। नेक्स्ट होता है आपका स्टोरेज क्षमता यानी स्टोरेज के बारे में। अब सभी को पता है कि computer बहुत सारा डेटा स्टोर करके रख सकता है। इसकी जो स्टोरेज क्षमता है वो आपकी हार्ड डिस्क पर निर्भर करती है, जितनी आपकी हार्ड डिस्क होगी उतना ही ज़्यादा ये डेटा स्टोर करके रख सकती है। हार्ड डिस्क क्या है आगे पढ़ने को मिलेगा, कहाँ पर, मेमोरी में मिलेगा। अभी बस इतना जानना है कि computer ना बहुत सारे डेटा को स्टोर करके रख सकता है। आप लोगों ने भी अपने बचपन से लेके अभी तक के फ़ोटो सारे स्टोर करके रखे होंगे, जो भी आपकी मेमोरीज होंगी वो सारी आपने स्टोर करके रखी होंगी, है ना, computer में रखी है ना, खोल के देख लेना एक बार, सारी यादें आपकी ताज़ा हो जानी चाहिए आज, ठीक है। तो ये आपके हार्ड डिस्क पर डिपेंड करता है कि आपकी हार्ड डिस्क कितनी है, उस हिसाब से computer आपका डेटा को स्टोर करके रख सकता है। नेक्स्ट है आपका वर्सटाइल यानी कि आपका बहुउद्देशीय। वर्सटाइल का मतलब क्या है? वर्सटाइल का मतलब होता है कि computer एक बार में अलग अलग तरीके के कई सारे कार्य कर सकता है, ये होता है वर्सटाइल। ज़रूरी नहीं है कि वो सिर्फ गणना ही कर सकता है ना, computer बहुत सारे कार्य कर सकता है एक बार में, ओके। ये होता है आपका वर्सटाइल। ने, नेक्स्ट है आपका गोपनीयता, जिसे आप कहते हैं सीक्रेसी। मैं आपको सजेशन दूंगी कि आप हिंदी टर्म के बजाय इंग्लिश टर्म याद रखें, वो ज़्यादा आपके लिए अच्छे होंगे। अगर मैं बात करूँ सीक्रेसी की, आप सभी को पता है कि अगर आप एक पासवर्ड लगा देते हैं, जैसे आप अपने चाहने वालों का नाम जो है अपने पासवर्ड में रखते हैं, अक्सर लोग ऐसा करते हैं, पर अभी तो ट्रेंड थोड़ा सा चेंज हो रहा है, तो वो सब रख देते हैं। जब हम पासवर्ड लगा देते हैं तो हमारा जो लैपटॉप है, हमारा जो सिस्टम है, वो मतलब सीक्रेट हो जाता है, कोई भी उसको खोल नहीं सकता है, है ना, घर वाले भी नहीं खोल पाते हैं फिर तो। तो ये होता है आपका गोपनीयता, कोई भी उसको फिर ब्रेक नहीं कर सकता। नेक्स्ट है आपका सक्षमता यानी कि डिलीजेंस। डिलीजेंस यानी सक्षमता का मतलब होता है कि अगर मैं आपको कोई भी काम, मतलब यही वीडियो का ही मैं आपको बोल दे रही हूँ, आपने एक बार इस वीडियो को देखा, अगर मैं बोलूँ कि इस वीडियो को दोबारा देख लीजिए, हो सकता है आप दोबारा भी देख लें, मेरा सोच के कि चलो अरे अच्छा है देख लेते हैं। मैं कहूँ दोबारा देख लीजिए, आप कहेंगे ना अब हमारे बस का नहीं है। क्यों? क्यों? क्योंकि मानव जो है थक जाता है, वो नहीं देख सकता। लेकिन computer ऐसा नहीं है। computer को मैं एक कार्य लाखों बार करने को दे सकती हूँ, लेकिन computer ये नहीं कहेगा मैं थक गया हूँ, नहीं, नहीं बोल सकता है। क्यों? क्योंकि computer आपका एक कार्य को लाखों बार परफॉर्म कर सकता है। कोई भी कार्य आपका जो होता है उसको वो लाखों बार कर सकता है, है ना। तो ये होता है डिलीजेंस। क्या होता है? डिलीजेंस, ठीक। I hope आप समझ समझ रहे होंगे। नेक्स्ट है आपका स्वचालित यानी कि ऑटोमेटिक। यहाँ पर स्वचालित यानी कि ऑटोमेटिक का मतलब है कि computer को निर्देश तो आप ही दे रहे हैं, यूज़र देता है, मैं देती हूँ मतलब यूज़र देता है। लेकिन जब मैंने computer को निर्देश दे दिया, सपोज करिए कि मैंने उसको ऐड करने के दिया टू प्लस टू दिया, अब जो प्रोसेस करनी है टू प्लस टू फोर कैसे हुआ है, ये आपका computer करेगा। तो जब टू प्लस टू कर रहा होगा ना, आपने निर्देश दे दिए, उसके बाद आपकी छुट्टी, उसके बाद जो काम करेगा वो आपका computer करेगा। उस टाइम आप छेड़खानी नहीं कर सकते हैं। आप ये नहीं कर सकते कि टू प्लस टू में जाके सिक्स कर दूँ, नहीं, ये फिर नहीं हो सकता है। ये होता है आपका स्वचालित, मतलब एक बार आपने उसको निर्देश दे दिए, उसके बाद आप गणना करते टाइम जब भी computer कैलकुलेशन करता है तो उस टाइम आप कुछ भी आ, मतलब इंटरफेयर नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो ये हो गया आपका स्वचालित। नेक्स्ट है आपका विश्वसनीयता, यानी कि आप इसको क्या कहते हैं, रिलायबिलिटी कहते हैं। ये क्या होता है, रिलायबिलिटी आपका होता है कि computer जो भी आपको मतलब आउटपुट देता है तो आप उस पर विश्वास करते हैं। क्यों करते हैं? क्योंकि आपको पता है कि computer भाई साहब कभी भी त्रुटि नहीं करते हैं, इनके द्वारा गलती हो ही नहीं सकती है। तो computer जो भी कार्य करके देता है हम उस पर हंड्रेड परसेंट विश्वास करते हैं, है ना। तो ये होता है आपका रिलायबिलिटी। आई होप आप इसको भी समझ गए होंगे। अब हम यहाँ पर बात करते हैं computer का इतिहास। बिल्कुल भी डरने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जहाँ पर फैक्चुअल चीज़ें आती हैं तो माइंड थोड़ा सा हमारा घबराने लगता है। अब इतनी सारी चीज़ें याद रख लेते हैं दुनिया भर की, तो थोड़ा पढ़ाई के बारे में भी याद रख लिया करिए, क्योंकि देखिए एक चीज़ आप मान के चलिए कि जब तक आप पढ़ेंगे नहीं, मेहनत नहीं करेंगे, तब तक कुछ भी नहीं होने वाला। दुनिया की ऐसी कोई सी भी शक्ति नहीं है कि जो आपको आपके ड्रीम के करीब ला दे, सिवाय पढ़ाई के। सिर्फ सिर्फ पढ़ाई एक ऐसी चीज़ है, मैं सच बता रही हूँ, जिससे आप अपने हर एक ड्रीम को अचीव कर सकते हैं। ड्रीम तो हम कई सारे देखते हैं, न जाने कितने ड्रीम अभी तक जाके हमने इकट्ठे कर लिए होंगे। कई का ड्रीम, कई सारे लोगों का ड्रीम होता है कि मतलब अलग-अलग तरीके के ड्रीम होते हैं सबके, तो वो हर एक ड्रीम पूरा हो सकता है सिर्फ और सिर्फ आपकी मेहनत से, ठीक है। अब यहाँ पर हम बात करते हैं computer का इतिहास की। तो computer के इतिहास में सबसे पहले आता है आपका अबेकस। अबेकस अगर मैं बात करूँ तो देखिए आप लोगों ने देखा होगा, छोटे बच्चे जो होते हैं उनकी मतलब जो स्लेट होती है उस पर भी अक्सर आप देखते होंगे, या फिर अगर कभी आप मतलब स्कूल वगैरह में गए होंगे तो देखा होगा आपने। इस तरीके से इसमें जो है आपकी वर्टिकल लाइंस होती हैं, इन वर्टिकल लाइंस में आपकी कुछ ऐसे मोती होते हैं, ठीक है। इस तरीके से इसमें मोती वगैरह होते हैं। तो ये आपका अबेकस होता है। अबेकस के बारे में आपको बस इतना ही जानना है कि इसका जो आविष्कार है वो आपका 1602 में हुआ था। ये बहुत ही कम इम्पोर्टेंट है, बस मैंने आपके इन्फॉर्मेशन के लिए आपको बताया है कि शुरुआत देखिए 1602 से हुई थी अबेकस की, ठीक है। बाकी आपको कुछ नहीं जानना है, आपको याद नहीं रखना है। आपसे बहुत ही कम चांसेस हैं कि परीक्षा में ये पूछा जाए कि कब हुआ था, ओके। बट आपसे ये पूछा जा सकता है कि अबेकस का आविष्कारक कौन था, तो वो आपको याद रखना है चाइना था, ओके। नेक्स्ट है आपका सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट कि सबसे पहला एवं सरल यंत्र जो था, सबसे पहला यंत्र आपसे पूछा जाता है एग्जाम में, कई बार एग्जाम में पूछा भी गया है कि सबसे पहला जो यंत्र था वो आपका कौन सा था, तो वो अबेकस था, ओके। और आविष्कारक कौन था, चीन था। सिंपल है ना, लेकिन आपको 1602 अगर याद होता है तो अच्छी बात है, अदरवाइज कोई बात नहीं, ओके। नेक्स्ट है आपका नेपियर बोन्स। अगर मैं नेपियर बोन्स की बात करूँ तो इसका जो आविष्कार है वो 1617 में हुआ था। आविष्कारक कौन था, जॉन नेपियर थे, और ये जो है स्कॉटलैंड के थे, ठीक है। नेपियर बोन्स से आप याद रखते रख सकते हैं जॉन नेपियर, लेकिन कई बार एग्जाम में घुमा के भी दिया जा सकता है, तो इस चीज़ को भी याद रखना है, इनका नाम जॉन नेपियर है, ओके। अब बात आती है सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो चीज़ है नेपियर बोन्स के बारे में वो है रेब्डोलॉगिया। एक टेक्नोलॉजी है जिसका नाम है रेब्डोलॉगिया और इसका जो प्रयोग है वो आपके नेपियर बोन्स में किया गया है। दैट्स इट, ये याद रखना है आपको, ये आपसे पूछा जा सकता है एग्जाम में कि रेब्डोलॉगिया जो टेक्नोलॉजी है इसका यूज़ आपके किस आपके यंत्र में किया गया है। Answer will be Napier bones. Okay, अब नेक्स्ट हमारे यहाँ यहाँ आता है पास्कलाइन। पास्कलाइन आप देख सकते हैं कि 1642 में पास्कलाइन का आविष्कार हुआ। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, पास्कलाइन के बारे में पूछा जाता है कि इनके आविष्कारक कौन थे। Answer will be Blaise Pascal. ठीक है, कहाँ के थे? फ्रांस के थे। प्रथम मैकेनिकल एडिंग मशीन सीधा सीधा पूछा जाता है कि आपका जो है इनमें से कौन सा प्रथम मैकेनिकल एडिंग मशीन है। आंसर आपके जो चार ऑप्शन है वो है, पहला पास्कलाइन, दूसरा आपका जो ऑप्शन है वो है अबेकस, तीसरा है आपका नेपियर बोन्स एंड आपका चौथा ऑप्शन है जैकार्ड लूम। तो याद रखना है आपको कि आपका जो पास्कलाइन है, पास्कलाइन आपका प्रथम मैकेनिकल एडिंग मशीन था, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक, नेक्स्ट जो आपको लाइन यहाँ पर दिख रही होगी, पहले मैं इसको समझा देती हूँ ओडोमीटर के बारे में कि ये ओडोमीटर भाई साहब हैं क्या। ठीक है, आप सभी के पास कार होगी, चलिए कार नहीं है कोई बात नहीं, आ जाएगी, ज़रूर आएगी। ठीक है, आप सभी के पास बाइक होगी, बाइक तो होगी ना, स्कूटी होगी, कुछ ना कुछ तो होगा ही घर में। ठीक है, तो आप सभी ने देखा होगा कि वहाँ पर एक ऐसे गोल गोल आपका लगा रहता है और इधर पे नीचे इस तरीके से बना रहता है और इसमें आपका दिखाया जाता है कि इतना इतना डिस्टेंस आपकी जो व्हीकल है आपके वाहन ने तय कर लिया है, है ना। तो ये बेसिकली क्या नापता है कि आपके वाहन के द्वारा कितनी दूरी चली गई है, यही है आपका ओडोमीटर। ओडोमीटर आप सभी ने देखा है, बस कभी पता नहीं होगा कि हाँ ये इन भाई साहब को हम ओडोमीटर कहते हैं, लेकिन आज आपको पता चल गया होगा कि ये जो भाई साहब लगे रहते हैं इनको ओडोमीटर ही कहते हैं। ठीक है, तो आपको याद रखना है कि ओडोमीटर और घड़ी के सिद्धांत पर कार्य कौन करता था? पास्कलाइन करता था। देखिए पास्कलाइन के बारे में काफ़ी सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट है। फर्स्ट वन इनके आविष्कारक जो कि आपने जान लिए ब्लेज पास्कल। फिर आपने जाना कि प्रथम मैकेनिकल एडिंग मशीन कौन थी, वो भी पास्कलाइन थी। फिर आपने जाना यहाँ पर कि ओडोमीटर घड़ी के सिद्धांत पर कौन सा यंत्र कार्य करता है। सीधा सीधा आपसे यही पूछा जाएगा, क्या आंसर होगा आपका? पास्कलाइन। ठीक है, प्रयोग क्या होता है पास्कलाइन का? तो पास्कलाइन का जो प्रयोग है वो संख्याओं को जोड़ने और घटाने में होता है। किसमें होता है? संख्याओं को जोड़ने में और घटाने में इसका प्रयोग होता है। किसका? पास्कलाइन का। ठीक है, तो आज की मैं जो क्लास है क्लास है उसको यहीं तक रखती हूँ। क्यों? क्योंकि आप बगल में शोर सुन रहे होंगे, है ना, तो यही सबसे बड़ी प्रॉब्लम है मेरे साथ, बट मैं मैनेज कर लेती हूँ, फिर भी मैं होप नहीं खोती हूँ, ना ही मुझे होप खोना है, बहुत खो लिया। अब जीतने के लिए इधर पे आए हैं तो जीत के ही जाएंगे अब की बार। ठीक है, सो आप लोग भी अपना जोश बरकरार रखिए और अच्छे से बस पढ़ते रहिए। मैं आप सभी से यही कहूँगी कि बस आप लोग जोश जितना बरकरार रखेंगे उतना ही ये सीरीज़ मज़ेदार होने वाली है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद।